आप दिल्ली विश्विद्याले में सेंटरल इंस्टिट्यूट ओफ एजुकेशन में प्रोफेसर के पत्पर अपनी सेवाई दे चुके हैं आप संस्कृत, संस्कृती एवं आशा भी ज्यान के विशेशग्य हैं और आपने अपना जीवन संस्कृत माता की सेवा के लिए समर्पित किया हुआ है आप एक सहज उत्प्रेरक, एक सरल अभी प्रेरक के साथ साथ साधा जीवन उच्विचार को च्रितरार्थ करने वाले उत्ग्रिष्ट व्यक्तित्व के स्वामी हैं आपके बारे में ज्यादा ना कहते हुए मैं केवल चार पंक्तियां कहना चाहूंगा सरल व्यक्तित्व साधा वेश रहते हैं ऐसे जैसे कोई संत या दरवेश संस्कृत और संस्कृती है जिनको प्यारी जिसके उठ्थान है तू लगा दी है उन्होंने जिन्दगी सारी मैं आदर्णिये प्रमशद्दे प्रोफेसर चांद किरंट सलूजा जी का पुनाय हार देख स्वागतेवम अभिनंदन करता हूं और उनसे निवेधन करता हूं कि संस्कृत वालमे में नेत्रित्व विशय में हमारा मार्ग दशन कर हमारा आमेकरिता आर्थ करें आदर्णि सबको साधर नमस्कार मैं सबसे पहले अपनी क्रितग्यता ग्यापिक करता हूं कि इस अवसर पर आप सबसे बाचित करने के लिए मुझे अवसर दिया है हमारे पास बहुत सीमित समय होगा और उस सीमित समय में संस्कित वांग में को आपके समख्ष रखना स्वाभाविक है ना तो उचित होगा और ना ही संभभ हो पाएगा हां कुछ मुख्य बिंदू अधात किस प्रकार से संस्कित वांग में में नेत्रित्व को और उसमें भी विशेश रूप से शेक्षिक नेत्रित्व को प्रदर्शित किया गया है कुछ बाते हम संकेत के रूप में लेंगे हां कुछ बाते ऐसी भी लेंगे जो आधुनिक युग में अपेक्षाई की गई है चाहे वो वैश्विक स्थर पर की गई है अथवा विद्यालेों में भारतिय राश्ट्रिय आधी-आधी परिस्थितियों में जिसकी कलपना की गई है और विशेश रूप से कुछ बिंद जिसमें कुछ हमारे आधर्श पुरुशों के आधर्श व्यक्तियों के आधर्श महिलाओं के नाम लिए गए है जिसका अर्थिय में बनता है कि वे सभी एक नेत्रित्व के रूप में हमारे समक्ष आते हैं मन तो यही था कि सारे उधरन पढ़े जाते लेकिन समय सीमा को द प्रित्व की चर्चा करने जा रहे हैं साथियों यह बात एक बहुत ही सपष्ट है हमारे समक्ष कि संस्कित वांग मयम मूरता विशालम मांग मयम तत्रवर्द दें बहुत विशाल है सभी परिचेते हैं इस तथ्थे से कि कितने वर्षों से यह वैडिक साहित्ते से है लेकिन यदि हम वैदिक साहित्ते से भी प्रारंब करते हैं तो वैदिक साहित्ते में भी भिन भिन स्थानों पर कहीं ना कहीं हमारा स्वरूप कैसा होना चाहिए समाज का दिक द्रश्टा कैसा होना चाहिए इसके संकेट मिरते हैं और क्या अपेक्षा हैं इसकी विचर् प्रतानी करण के ही प्रतीक हैं अगनी हों तो स्वभाविक है कि किस प्रकार से प्रकाश देने का वो अर्थ है ठीक है कि हम उसे अपने वैदिक साहिते के अनुसार एक भिन्न दैविक रूप में देखती हैं लेकिन यह देने के प्रतीक भी लिये जाते हैं तो यह प्रतीक का प्रत्मकता स्वाभाविक है कि अपने आप में कहीं ना कहीं एक नेत्रित्व देने का ही प्रतीक रहती है चहें वो देवी के रूत में सरस्वती आती हैं या इंद्र आती हैं अगनी आती हैं हर प्रकार से कहीं ना कहीं समाज के लिए एक दिख दर्शन इनके द्वारा प्रा लक्षिए हो और रिग्वेट के सामज़ से सूत्र में प्राप्त हो जाता है संग अच्छा द्वम संवदध्वम संवो मनांसी जानतां जिसमें कहीं न कहीं लक्षन दिया है कि जो भी नेत्रिक्तु प्रदान करने वाला होगा वह समाज को एक साथ लेकर चलने वाला व्यक्ति होना चाहिए ऐसे अनेक संदर इसमें आएंगे कुछ सूप्तियां कुछ कथन भिन-भिन प्रकार के साहित्ते से मैं आपके समख्ष रखूंगा और उसके वारा किस बुन की चर्चा की गई है अत्वा किस प्रकार की कलपना की गई है उसे हम देखने का प्रयास करें हम यह भी जानते हैं कि वैदिक सहित्तिक का एक बहुत ुई विशाल चित्र हमारे समख्षाता है वह उपनिशद के रूप में बहुत को अदिक सार के रूप में गीता हमारे समख्षाती है महा भारत बुन्यादी तोर पर संपोड़ महाभारत कहीं ना कहीं एक नेत्रित्व के रूप में हमारे समक्षा रहे हैं कि किस प्रकार का राजा होना चाहिए अगर जैसा नहीं हो वो धृत्राश्ट्रूप के रूप में देने का प्रयास की है कि अगर उसकी आँखे बंद करवा दी गई है कि इस प्रकार का स्वार्थ स्वार्थी देखती हमें नहीं चाहिए लेकिन महाभारत के ही अध्यायल में जिस स्थित्व प्रज्य की यानि गीता से संबध्ध जो घंड है उसमें नेत्रित्व का बड़ा ही सुन्दा रूप हमारे समक्ष रखा गया है स्थित्व प्रज्य के रूप में और उसकी बहुत सुन्दर व्याक्या योग दर्शन में भी आ जाती है योग अस्चित्वृत्ति निरोधा के रूप में कि बहुत अच्छा गुना जाता है कि जिसे अपने सभी इंद्रियों पर नियंत्रण है ये बहुत अनिवारे तत्व बन जाता है हमारे समक्ष एक नित और उसे अपनी विभिन्द प्रकार की गति वीधियों से स्वयम संतुष्ट रहने का प्यास करता है इसी साहिते के अंदर गट जिस प्रकार के गुनों की चर्चा आती है एक संकेट में वह आपके समक्ष रख रहा हूं फिर उनके कुछ लोगों के माध्यम से हम करेंगे स्थित प्रग्या के माध्यम से ही हम देखते हैं वेक्तित्म विकास की और भी जाता है कि वेक्तित्म का विकास कैसे है और बहुती सुन्द रूप से उपनिशद में एक बड़ा अच्छा संकेत में पंच कोशिये विकास की दिष्टी से कि प्रतेक विक्ती में उर्जा कि बच्चे के भीतर की चिपी हुई उर्जा को पहचानना होगा फिर वहां दो बाते कहीं है अध्यापक ही नहीं अभी भावक भी और अध्यापक केवल ऐसे ही नहीं वहां बहुत पश्रूप से लिखा है सेंसिटाइजेशन अर्थात संवेदन शीलता चाहिए जिसका एक सीधा अर्थ को यह भी निकलता है कि बच्चे में उर्जा छिपी है उस उर्जा का विकास कैसे किया जाए यह एक निद्रित्व प्रदान करने वाले का लक्ष होना चाहिए चानक के नीती के द्वारा हम जान चुके हैं आगे वबिंदु आएगा भी कि कोई भी व्यक्ति अयोग्य नहीं है चिक्षा नीती भी इसी बात को उठाती है कि प्रतेक व्यक्ति पढ़ने के योग्य है तो विद्यार्थी की अत्वा किसी भी व्यक्ति की भीतर की उर्जा जो है उस उर्जा को पहचानना होगा इसलिए तैत्रियोप निश्यद में जो पंच कोशिय विकास की चर्चा की ज इसकी परिभार्षा स्वामी विबेका नन्निवी मैनीवेस्टेशन के रूप में अधाप प्रस्पटी करन के रूप में की है साथियों इसी के साथ साथ हम देखते हैं कि हमारे जित यानि यह कहें कि प्राचिन भारती साहित्य में निट्रित्व का रूप दो दृष्टिय उसे हमारे समक्षा रहा है एक तो ग्रंतों में से सईधांतिक रूप में कैसा होना चाहिए और उसका जो प्रकटी करण भी है उसका वैभारिक रूप क्या होना चाहिए वह वैभारिक रूप हमारे सामने रामायन के द्वारा महाभारत के द्वारा अथ्वा अन्य लोकिक साह प्राइह यह बात प्रसिद्धी है कि राज्य की कल्पना राम राज्य की कल्पना की रूप में है और राम राज्य का अर्थ है किस प्रकार से राम नित्रित्व प्रदान करते थे कि कोई भी व्यक्ति प्रजाक के रूप में असंतुष्ट न रह पाए वही रामायन में हनुआन का भी जो उधारण है वह भी अपने आप में एक नित्रित्व कुशरता प्रदान करने वाले की अर्थ में है सो ग्रेव का भी वही रूप आता है, रामन का भी वही रूप आता है, यानि जिन सिध्धान्तों की चर्चा की गई है, उसका वहार एक रूप कावे के रूप में हमारे समक्ष रखा है, इसलिए जो महा कावे की संकल्पना कावे शास्तर में की गई है, जिसके कुछ है ही जिसकी चर्चा मैंने किया और आजकल भगवत गीता को नित्रित्व देने की दृष्टी से सबसे अधिक महत्व दिया जा रहा है कुछ लोग आपके सामने हैं प्रजाहाती यदाकान सरवान पार्थ मनोगतान आत्मने आत्मना तुष्टहा स्थित्प्रज्यस्तदुच कि दूसरों के लिए अपने पूरे जीवन को समर्पित करने का प्रयास करता है कि उसका स्वभाव कैसा रहता है सबसे प्रेम करता है ना अभिनंदती ना द्वेश्टी तस्ति प्रज्या प्रतिश्ठिता सब के साथ नहीं पूर्वक रहने का प्रयास करता है मैं यदि कहू कि दोनों श्लोक सार रूप में अनला कि और भी बाते आएंगी ये दोनों श्लोक सार रूप में एक नित्रत्व के स्वरूप को हमारे समख्ष रखते हैं तो संबता कोई अतिशयोगती नहोगी फिर भगवत गीता महीं वीतिया ज्याय में ऐसे व्यक्ति की कल्पना एक स्थि उस ने ले लिया तो ठीक है तेकर उसमें किसी की हानी नहीं हो यहां भी है निरंतरता बरी रहें समुत्रमापा प्रभिशन्ति यद्वत उधहरण के तवारा इस बात को दिखाया गया है सर्शांति मापनोति नकामकाणी यानि वह एक निरंतर शांति स्वय्यम भी प्राप करता है और सामाजिक दिष्टी से भी उस शांति को देने का प्रयास करता है एक ऐसी करपना नेफिल्पु के रूप में की गई है घीता के कुछ और बिंदू हमारे समक्ष जवाते हैं जो मैंने एक सार के रूप में रखा है क्योंकि मैंने कहा था कि अधिक विस्तार में नही क्रोधार सित्धी नाविनंदती डाद्वेष्टी वशेही इंद्रियानियस्य निस्तहा निर्ममो निर्हंकारा इस सारे तत्व एक अच्छे नित्रित्व प्रदान करने वाले के साथ जुड़े हुए हैं यही कारण है कि वह कृष्ण अपने आपने हमारे समक्ष एक प्र प्रिश्ण ने उसे मना नहीं किया लेकिन कहा अभ्यास इन वैराकि इन चुप कौंते और कहीं ना कहीं है अभ्यास और वैराकित वारा आ सकते हैं यानि एक प्रेरत के रूप में क्या कारे होना चाहिए नित्रित्व प्रदान करने वाले का यह कृष्ण का बहुत अच्छ आता है अनुवान जी का उदारण आता है ऐसे हिह कृश्न का रूप याता है यो दिष्ठी भी है लेकिन प्रेश्ण मूलता नेत्रुतु प्रदान करने की रूप में है क्योंकि हो अपने आपने संपूण महा भारत अत्वा संपूर गते विधियों का केंद्र हमा के रूप में हमारे समक्ष आते हैं कि साथ ही हम अगर देखें कि शेक्षिन निक्रित्म की दृष्टी से है तो हमारा लक्ष игр प्रमु खूरोथ से है वह एक अनकूल प्रेत्परिवेश निर्मान की गोशल्म के राप अर्थात भी कि नेत्रतु प्रदान करने वाला चाहिए वह अध्यापक की रूप में है अत्वा प्रवेश निर्मान की दिष्टी से हमारे समक्षाते हैं जब भिन प्रकार की गती विधियों का भी नित्रित्वर करते हैं हाँ उनकी पहचान करनी होगी जैसे मैंने कहा कि नूतन शिक्षान इपी जो हमारी आई 2020 की उसका पहला बिंदु इसी पर निर्भर करता है और मानकर चड़ता है कि सभी लोग सीख सकते हैं और उसका लक्षे भी यही है कि सभी सीखें आप जानते हैं एक प्रसिद्ध विचारक हैं सद्गुरु के नाम से उनने बहुत यह सुंदर एक बात कही है कि असेंशली लीडर्शिप इस आर्ट और साइंस आप मेकिंग ठिंक्स हैपन जो घटनाए घटनी है उन्हें जो सिद्ध कर सकता है जो घटाने में अपना संप चलते हैं जो अनंद में कोश है कि अध्यात में कोश की रूप में मानते हैं हम मान कर चलते हैं कि विद्यार्थी में वह सभी संपून विद्यमान हैं कि वह उत्खाटन का प्रयास करना चाहिए। आपको ध्यान होदा उपनिशदनिक बहुती सुन्दा कथा आती है आरूनी और श्वीत वेतू की। मैंने रमाइन की बात आपके सामें रखी। वहाँ भी यहीं उधारन आता है कि लक्षवन मूर्चित हैं हनमान जाते हैं संजीनी लेने जाते हैं और उस समय बताया गया कि वह बूटी चमक रही होगी संपून पहार वेकर आते हैं पहले उन्हें सोचा कि मैं संभुता नहीं क कैसे पार करूंगा लेकिन जामद्गुरू के रूप में आते हैं उसे प्रेरिव करते हैं वह उधार्ण कैसा दे सकते हैं कि किस प्रकार से व्यक्ति के भीतर उर्जा विद्यमान है और नेत्रित्व प्रदान करने वाला उस उर्जा को किस प्रकार से महसूस करवा सकता है अब भूती करवा सकता है शिक्षक के रूप में हो अच्वा किसी अन्ने रूप में कोई भी नेत्रित्व जो संस्की साहिप्ति में आया है वो प्रेरत के रूप में आया है सूचर के रूप में आया है वाचक अथात बहुत पार शब्दों के माध्यम से भी आया है, दर्शक के रूप में भी आया है, यानि जिसे कहें कि शिक्ष का बोध अकस चाहिए, इस प्रकार की प्रक्रिया हमारे सुमक्ष रखता है कि हम चिंतन करते हुए स्वयम ही उत्तर को धूनने का प्रयास करने, इसलिए बार बार कहा जाता ह प्राचीन भारती साहित्य में, कार्य कैसे किया जाता है, इस पर बल होना चाहिए, न कि उत्तर जूंकात्यों दे दिया जाना चाहिए, यह वर्तमान शिक्षानीती भी कहती है, बच्चा के वो सीखे ही नहीं, वो यहाँ भी सीखे, कैसे सीखा जाता है, नित्रित्व का अर प्राचीन भारती साहित्य में नेत्रित्व के रूप में कि नेता, विनीतो, मधुरस्त्याग, दक्षह, प्णियवदह, रत्नलोकह, शुचेर, वाग्मी, रूडवंश, स्थिरो, युवा, युवा कार्द केवल आयूई नहीं है, अपनी वैचारिक दिश्टी से युवाव पताये गए हैं कि चतरु विद्ववसव, धीरो दातश्ट, धीर लड़ितश्च, धीर प्रशांत मन, प्रशांत नामात अतश्च, धीरो धत्त, ठ्याता हो, भाव यही है कि वह अपने आपने धी, अधाब जहां पुद्धी भी रखता है, वहां धैदी की भी कलपना उसक प्रशुप निशद ने इसे बहुत सुन्दर रूप से हमारे सामने रखा है, कहीं ना कहीं जो सत्व है, उस सत्व को खोजना है, जिसकी चर्चा मैंने का कि राश्टी शिक्षानीती 2020 अपने पहले सिद्धांत में करती है, कि हिरन मैन पात्रेन सत्य स्यापी हिता मुकम, त साथ हमारे विभिन प्रकार के गती वीडियो के कारण हम उसका दर्शन नहीं कर पाते हैं, उसे कहीं दूर करना होगा, और उसके बाद उस सत्व को ढूंड कर, उस सत्व को ढूंड कर, कहीं ना कहीं सिद्ध कराने का प्रयास करना पड़ेगा, कि व्यक्ति में जो उर्जा ह कैसे उसका प्रस्वुटी करन कराया जाए और यह प्रस्वुटी करन कराने का जो बिल्दु है वो नेत्रित्म के उपनिर्भर करता है इसलिए स्वामे विवेका नंजी का कफन आया था का एजुकेशन इसलिए मैनिफेस्टेशन आप विदिन जो भीतर है उसका किस प्रकार से प्रकटी करन हो सके एक अद्बूत बातादा हूं सर्थ डैलोर्स कमिशन जो राश्ट्री जो वैश्विक स्तर पर शिक्षा की चर्चा करती है इस शिक्षा का सुरूप क्या हो 21 सदी का उसके जो रिपोर्ट है उसका जो प्रतिवेदन है उसका नाम अद्बूत है टेल्जर विदिन आत्मनिष्ट अधिगम अथा पूर्जा संपूर्ण की संपूर्ण हमारे भीतर विद्द्यमान है कैसे उसका प्रस्पूठी करण कर करता है जिसे प्राचीन भारतियों ने आप निश्टा के साथ जोड़ा है और यह बात प्राचीन भारत की 21 सदी की शिक्षा हेतु यह प्रतिवेदन कर रहा है इसका थे कि नित्रित्व प्रदान करने वाला उस भीतरी उर्जा को कैसे प्रस्पूठिक करवा सकता है इस पर निर्भर करता है इसी प्रतिवेदन में कहा गया है दा कमीशन एफर्म्स इस भीड़ीग देट एजुकेशन इस फंडामेंटल रोल तो प्ले इन परस्नल एंड सोचल डवलप्में परस्नल एंड सोचल अर्थात इसी बात को भार्तिय साहिक्ट में व्यस्टी और समस्टी क समाज का है जिसकी चर्चा मैंने संकेत दिया था रिग्वेज में आई है जो आगे भी हम उसे थोड़ा और देखेंगे कि किस प्रकार से संग अच्छाद्वां संवादाद्वां संवामनांसी की चर्चा के माद्यमजी से उचाने का प्यास किया है नब दा प्रिंसिपल मी प्रिंस अवेलेबल तो फोस्टर एडीपर और मोर हार्मोनियस फार्मा पूमन डेवलप्मेंट एंडेरवाई तो रिद्यूस पावर्टी एक्स्विशन इग्लोरेंस ऑप्रेशन और वार अधा जो हमारे समक्ष समस्याइं है एक मित्रत परदान करने बाला उन सब समस्या के समाध्धान को देने का प्रयास करता है इसलिए राष्टी शिक्षा नीती जो हमारी 2020 की है उसने बार बार एक शब्ता प्रयोक किया है समस्या समाध्धान जिसे हम अपने एडिकेशन टेक्टनलोजी में प्राब्लम सॉल्विंग के मेक्सर से अत्वा प्राब्लम अधिगम की प्रक्रिया के लिए पहले उसे प्रामानित करने के लिए भिन प्रकार के शोला उपायवत्वा सोला बिंगों के साथ जोड़कर जहीं चनना प्राचीन भारती साहित्य का संपूर्ड दर्शन शास्त्र आपको अद्मुत लगेगा उस सारे सूत्र दर्शन के सभी दर्शनों के उसे धांत हैं सूत्र हैं कि कैसे जीवन होना चाहिए कैसे चीजों को जाना चाहिए क्या हमारी द्रिश्टी होने चाहिए एक नित्रत प्रदान करने वाड़े के सामरे जो यह सूत्र है इन सूत्रों का जो व्यावारिक रूप है वो हमें साहिप्ते के भीतर दिखाई देता है इसी रिपोर्ट में Learning to know Learning to do Learning to live together Learning to be एक नित्रत प्रदान करने वाले के चार गुनों की चर्चा करती है कि वह उसका संग्यान करवाने का प्रयास करे उसे कर्म के प्रति प्रेरित करे वह मिलकर रहने की भामना का विकास उनके साथ रहकर करे और मानव बनने की चर्चा करे मानव बनने की द्रिष्टी से उसे मानवियत धर्म के रूप में देखा गया है और कितने सुन्दर रूप से हमारा प्राचीन साहित्य इसके दस गुनों को बताता है धितिक्षमा दमोस्तेयम शोचम इंद्रिय निग्रहा धीर विद्या सक्टेम्ब क्रोधो जशिकम धर्म लक्षणम कितने सुन्दर रूप से कि धैर होना अजा जो भी नेता हो उसमें पहला गुर्ण बताया गया है वो धैर युक्त होना चाहिए ताकि सभी की बातों को सुनने और फिर सुनकर समाधान करने के अभी कही न कहीं उपाई देगा दूसरों के द्वारा कियऊ होए अपराधों को ख्षमा भी कर सके इसकार यहां कि व शचमा करने को कैसे उसका समाधान निकालना है इस बतार की छच़चा करता है अपने मन को बशह में रखता है पैसा नहीं जिसका उपयोग मंत्र में ना किया गया हूए कोई पादा पैसा नहीं कोई ऐसा मूल नहीं जिसका ओशदी के रूप में उपयोग नहीं हो सके इसी तरह से अयोग्योह पुरुशो नास्ति कोई भी व्यक्ति योगी नहीं है जैसा संकेत दिया था हर व्यक्ति में भिन्न प्रकार की उर्जा समाई हुई है फर रेक्पी में कुछ न कुछ तत्र समाया हुआ है जिसके लिए कहा गया था सत्य धर्मत रिष्टे उस सत्व को उस तत्र को देखना है मुझे रगता है इस नित्रित्व प्रदान करने वाले का लक्ष उसी तत्व को ढूनना है इसने कहा योजकस तत्र दुल्लभा यह जो नित्रित्व प्रदान करने वाला है उसका कार एक योजक का है वहाँ व्यक्ति के भिन्न प्रकार के मात जो ख्यमताएं है उन ख्षमताओं को कैसे प्रकटी करन उनका करना है इस प्रकार की चर्चा करे साथियो प्राचीन भारती स्राहित्ते में एक बात तों बड़ी मज़ेदार हमारे सामने आती है मैं तो केवसंके दे रहा हूँ बहुत सुन्दार आता है यो यसमिन करमाणी कुशलहा हमने देखा योकिता तो है किस कारे के रहे योकिता है उसके लिए बड़ा सुन्दर लक्षन दिया यो यसमिन करमाणी कुशलहा तम तसमी नेव योजेद यानि उसकी ख्यमता को पहचानना है उस ख्यमता को पहचान कर उसे उसके अनुकूल कारे में लगाना यह एक नित्रित प्रदान करने वाले का लक्ष होना चाहिए, उदेश होना चाहिए A person who is specialist in some sphere should be assigned the same word फिर एक ओप बहुत अच्छा गुण दिया नित्रित प्रदान करने वाले का हम जानते हैं आज की युग में भी हम जब लसायन शास्त्र में भिन प्रकार के प्रयोग करते हैं तो पहले रंग आदी को देख कर सोचते हैं यह कौन सा साथ हो सकता है, कौन सा तत्व हो सकता है बाद में विभिन प्रकार के परीक्षण हम करते रहते हैं। इसले कहां नेत्रित प्रदान करने वाला ऐसा हो जो सब के स्वभाव से भी उनकी पहचान कर सकी है। इस परीक्षण के रूप में इसलिए जब परीक्षण करने वाले का क्या लक्षण होना चाहिए। इस श्लोक में की गई है ऐसे बहुत से श्लोक हैं मैं तो कुछ आपके समक्ष रख रहा हूं एक और सुन्दर यजुर्वेर का मंत्र आता है कि जो भी नेत्रित प्रदान करने वाला हो उसमें मैत्री का भाव होना चाहिए मित्रस से चक्षुशा समीक्षा महें समीक्षा शब हुआ है गरौ हाँ स्था भाव है उसके साथ जुड़ा हुआ है वह संद रूप से हैं संपका भी प्राया किसी बीपूर्वाख ग्रह से मुक्त होना होगा यह कि अधीग कूर्वा पूर्वा हग्रह से मिक्त होंगे तब Trent का भाव ले सकते हैं असाद कोई भी नेत्र समीक्षा महें, समीक्षा पूर्वाग्रहों से मुक्ति मैं इसे इस सर्थ में देखता हूँ और गहराई से किसी व्यक्ति के लक्षनों को पहचानना बड़े ही सुन्दर रूप से यह प्राचेल भारतिये साहित्य में हमारी समक्ष आता है। मैंने आपके समक्ष चर्चा की थी कि रिवीता यह मंत्र कितने सुन्दर रूप से एक नेत्रित्व प्रदान करने वाले को बताता है मिलकर चलना चलाना ही उसका नेत्रित्व होना चाहिए। जिसे आजकर हम बड़े प्राहा प्रसिद्धी के रूप में कहा करते हैं सबका विकास सबका साथ सबका विकास वह भाव कहीं कर रहा है बताईए कब रिग्वेत के मंत्रों में इस बात को लाया गया था संदच्च द्वम संबदध्वम संभो मनांसी जानता समान मंत्रा समिती समान समान म मनह सहचित पमेशा समान म मնत्रम अभी मंत्रे वह समानें वो खभिशाज जों ने मा नमस्त वो मनो uh, यता वह उसा साई मिलकर चलो, मिलकर बोलो, एक दूसे के मन को समझो आपस में मिलकर विचार मन्तन करो आप सब्सक्रा लक्षे समान हो प्रसपर मिलकर वैभार करो समान उपदेश को सामने रखकर आप सब की प्राथनाए समान रूप से मिल जुल कर हो, आप सब के विचारों, फिर्देयों वाकारियों में समानता हो, मिल जुल कर रहने की शक्ती प्राथ हो, कितने सुन्दर ढंग से एक नित्रित प्रदान करने के वाले की समक्ष लक्षे रखा है, कैसे समाज को साथ लेकर चलना है, केवल संकेत है ये, और इस प्रकार के भाव जब आते हैं, तो उसके साथ भी एक बहुत मज़िदार बात उतने शिबों में आती है, उतिष्ठत जागरत प्राप्ति अबराने बोदत, या अभी प्रेरना जो है, उठो जागो लक्ष प्राप्ति तक बढ़ते चलो, अभी प्रेरक जो है, एक नित्रत प्रदान करने वाला जो है, वो किस बकार से अपने सम्हू को आगे बढ़ाने के लिए प्रेरना देता लहें, एक प्रेरक के लिए, एक नित्रत प्रदान करने के लिए, कहा भी गह स्वाध्यायान महा प्रमदा, जिसका एक बहुत गहरा शीजिए गवन कुस्तों का पढ़ना नहीं कि आपको प्रारम में कुछ संकेत दिये थे मनुश्य स्वभाव को पढ़ना है हर व्यक्ति की जो उर्जा है उसे पढ़ने का प्रश्ण है उसे पहचानने का प्रश्ण यहां स्वाध्याय का एक विश्त्री तर्थ है, मैं किवा संकेत आग के समक्ष दे रहा हूं, कि किस प्रकार से निरंतर अपने अध्यान मेंने लोगों के जिर्का उन्हें नित्यत्व करना है, उनका भी वो किस प्रकार से अध्यान करता रहे, और बाद में वो आचारे के कारा ही सब को बताता है, शब्दों का उसे बहुत अधिक उपयोग करने की आवशकता नहीं पड़ती है, वो एक उसके चरम सीमा उसके सामने आती है, कोई भी नित्रित्व प्रदान करने वाले के लिए फिर संकेत दिया है, आनो भद्रह करतवो यंतो विश्वतहा, कि शु पुर्बाहगर से युक नहीं होगा, जिसकी चर्चा मेंने समीक्षा के इंतरगत की है, और हर प्रकार से वो शुब विचारों को ग्रहन करने की चर्चा करता रहता है, शाथियोग, इक नित्रित्व प्रदान करने वाले की सारे स्वरूप को मैं आगे दी, एक सारूप में आपके समक्ष रखता हूं, उसके पास नेकरित्व शास्ट के इंदरगत प्रवंधन भी है, परियावरण की चर्चा करता है, भाशा शास्ट की भी उसकी चर्चा रहती है, उसे भी भली बाती मान किस प्रकासि शब्दों का कहा प्रयोग करना है, कि समाज में किसके साथ सम कि चर्चा है वेतित विकास की द्रश्टी से मनों विजियान उसके पास होना चाहिए कही प्राहवलेग क्या करता हूं प्राज्ची हमारे वर्तमानकाल में 1990 में एक समिटी आई एक समिति गठित हुई थी जिसका प्रतिवेदन था टूवर्ड्स हुमेन एन एनलाइटन सोसाइटी सजग मानविय समाज की और आचारे रामोती जी की अधिक्ष्टा में उस समिति का गठन किया गया था जिसका अर्थ यह निकलता था शिक्षा ऐसी हो जो एक सजग मानविय व्यक्ति का निर्मान करें नूतर शिक्षा नीती भी जो हमारी है वो एक बहुत बासपश्ट कहती है इंसानियत को जो कही ना कही व्यक्ति में उत्पन करें इस नीती में तक्षिला नादंधा आधि का वर्णन किया गया जो एक मूल रूप से नित्रित प्रदान करने की द किया गया है श्रमणम मननम निति ध्यासनम वह चीजों को जाने उन पर विचार करें उन पर मन्थन करें और फिर उनका अनुप्रियोग भी करें अर्था व्यावारिकता उसका क्या होनी चाहिए इस पर उसे कहीं ध्यान देने की आवश्यकता है इस प्रकार से हम सार रूत में कह सकते हैं समय को ध्यान में रखते हूं मैं इसे बंद करने जा रहा हूं लेकिन अंत में एक सार आपके समक्ष रखता हूं कि कोई भी नेत्रित्व प्रवान करने वाला स्थित्व प्रग्य हो परिवेश निर्मान के चर्चा करता हो अर्थात जैसे एक बीज के लिए गुणों की पैचान कर सके आपस में मिल जुलकर रहने और उनके अविवर्दन की और ध्यान दे सके मैत्री का भाव हो कर्तव भावना हो मानवी गुणों के प्रति उसके निष्ठा हो विनम्रता से वह युक्तो इस प्रकार का नित्रित्व जब आता है उस्वाभावी के स समाज मिल जुलकर रहना तारंब करता है संकेत रूप में मैंने कुछ बाते साँ आपके समक्ष रखी है और एक संकेत यह भी दिया था सैध्धान्तिकता हमारे सहित्पे में दर्शनों में आई है और उसका व्याभारिक रूप कावें के रूप में आया है जो महां कावे के महां कावे के निर्मान के अंदर जाता है नाटे शाफ्त्र में नायत कैसा होना चाहिए बुनियादी तोर पर वहाँ एक नित्रित प्रदान करने वाले की दिश्टी से ही उस बात को हमारे समक्ष रखा है इतनी बात कहकर मैं समाज करता हूँ क्योंकि बाद में कुछ बहुत आभारी हैं कि बहुत सहज, सरल, और बोद घम्मे तरीके से आपने हमें जो है संपून संस्क्रित वांगमें के नित्वित्व संबंधी गुनों से अवगत कराया उसके लिए मैं अपने शिक्षण अधिगम के इंद्र की और से आपका हाँ दिश्टी आपका हाँ अ आपका हाँ आपका हाँ आपका हाँ